दोस्तों नमस्कार। Sasaram के खूबसूरत फिजाओं के बीच चारों बगल यहाँ पे पहाड़ियाँ ही पहाड़ियाँ हैं, हरे भरे खेत है और उन्हीं हरे भरे खेत से होते हुए एक नया नवेला जो यहाँ पे बकरी फार्म आप देख रहे हैं, बिल्कुल जो अभी हाल में ही बनाया गया है और अभी हाल में यहाँ पे कुछ बकरियों को भी लाया गया है और यहाँ पर एक goat farming business की शुरुआत हुई है और हम कवर करने पहुंचे हैं इस बिजनेस को सुधीर सर के साथ। और सबसे पहले मैं परिचय करा दूं, जो किसान हैं ये bakri palan यहाँ कर रहे हैं। क्या नाम हुआ सर आपका?
हमारा तो नाम राजा राम सिंह महतो है।
जी, कब शुरू हुआ ये bakri palan?
जी। 24 मार्च को लाए हैं।
24 मार्च, यानी कि अभी
5-6 रोज हुआ है।
6 रोज ही हुआ है।
हाँ, 6 रोज ही हुआ है।
अच्छा, कहाँ से लाए ये सब बकरियां खरीद के?
एक व्यापार था, उनके पास लाए हैं।
अच्छा,
वो जो राजस्थान का था, उनका नंबर यूट्यूब से लिए और उनसे बात किए तो बोले कि ला करके दे देंगे। तो ला करके Sasaram में टूल टैक्स के पास हमको ये दिया बच्चा। हाँ हाँ, गाड़ी से डिलीवर कर दिए।
गाड़ी से डिलीवर कर दिए। मोटा मोटी मतलब एक हफ्ता हो गया है।
हाँ, एक हफ्ता से कम ही हो रहा है, लेकिन फिर भी मान के चलिए एक हफ्ता हो रहा है।
जी हाँ जी, आज 30 तारीख है, मतलब 7वां दिन है।
हाँ हाँ, 7वां दिन है।
अच्छा, तो कितनी बकरियां उनसे लिया आपने?
हम लिए थे 15-20 बकरियाँ लिए थे। 5 को दूसरे कोई का था, 5 को दे दिए हैं दूसरे कोई के ला करके।
20 बकरियां लिए थे।
हाँ, 20 बकरियाँ लाए थे और 20 बकरे में 5 दूसरे को हम दे दिए और 15 को हम रखे हैं।
जी जी, 15 को आप रखे हैं। और हमेशा से मैं सुनता आया हूँ, सुधीर सर भी इस चर्चा हमेशा से करते आए हैं कि जब आप बकरियां किसान से लोकल नहीं खरीदते हैं, किसी दूर राज्य से मंगाई जाती हैं, तो उन बकरियों में हमेशा कुछ ना कुछ समस्या आने की अधिकतम संभावनाएं दिखती हैं, यानी कि उन्हें एडजस्ट होने में कुछ वक्त लगता है और उसी दरमियान वो बीमार भी पड़ती हैं, उनके साथ समस्या भी आती है। तो आज एक हफ्ता बीत चुका है और इस एक हफ्ते में अब इनसे ही पूछना चाहेंगे कि क्या ऐसी कोई समस्या दिख रही है आपको?
हाँ जी सर, समस्या दिख रही है तभी ना हम बुलाए हैं।
अच्छा, तभी आप सुधीर सर को बुलाए हैं।
और रात हम
मतलब सुधीर सर संकट मोचन की तरह ऐसे ही देश के किसानों को <laughs> जो है उनका संकट दूर करते रहे। अभी एक हफ्ता हुआ है और इनके साथ समस्या आ गई है और ट्रेनिंग तो नहीं लिया है आपने?
जी नहीं सर, हमारे पास उतना टाइम ही नहीं कि ट्रेनिंग ले सके।
तो ये जो बाहर की नस्ल वाली जो बकरियां आप मंगा ली, वो भी आप गाड़ी वाले से खरीदा है और बिना जानकारी के आपने यहाँ पर इतना अच्छा शेड बना करके bakri palan शुरू कर दिया, इतनी क्या हड़बड़ी थी?
और हमारा देखिए अब बिजनेस हम करते हैं, हमारा कपड़ा की दुकान है भी, तो हमारा को टाइम नहीं मिला कि ट्रेनिंग सर सुधीर सर से लें। सोचे कि पहले खरीदिए कर करके हम ट्रेनिंग ले लें, उतना सुधीर सर से जानकारी कर लेंगे।
नहीं सर, ये राइट वे नहीं है। और ये चीज़ मैं हमेशा से रिकमेंड करता हूँ कि bakri palan को आप बहुत हल्के में ना लें।
सर वीडियो देखते होंगे, वीडियो देख के एक्साइटनेस हो गई होगी।
हाँ, वीडियो तो बहुत बहुत वीडियो तो रात दिन देखते हैं, दुकान पर बैठते हैं तो हमेशा वीडियो बकरी ही को देखते हैं।
और देखिए कितना अच्छा खासा पूंजी कितनी लग गई बकरियों में, 1 लाख रुपया आपने लगा दिया।
1 लाख रुपया लगाए हैं, 1 लाख रुपया लगा दिए हैं।
ये तो 1 लाख बकरियों में लगाया, और ये जो शेड बनवाया है आपने, अच्छा
हाँ, सेट तो हमारा पहले बन चुका था, आज 2020 में बन चुका था। ये सब सेट बकरी के लिए नहीं बनाए थे, ऐसे हम बनवाते, सरकार तरफ से मिल रहा था सभी लोग का।
अच्छा अच्छा, सरकार द्वारा है तभी यहाँ पे लिखा हुआ है महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी योजना।
ये ना, हाँ, अभी फिर भी पैसा नहीं मिला है इसका।
हाँ जी, ये पैसा भी नहीं मिला है, अपना घर से ही लगा के बनाए।
नहीं, थोड़ा, हाँ, थोड़ा मोड़ा घर से लगा है, थोड़ा मोड़ा मिला है, ऐसा बात नहीं कि नहीं मिला है, मिला है, लेकिन उतना नहीं मिला है।
हम्म हम्म
एक बकरी सेट बनाए थे वाला और मवेशी सेट बनाए हैं, तो पैसा तो नहीं मिला है, अभी थोड़ा बहुत मिला है या थोड़ा बहुत मिलने वाला है।
हम्म। अच्छा अच्छा, अभी बता रहे थे कि आप और भी बिजनेस करते हैं, क्या बिजनेस है?
कपड़े की दुकान है हमारा।
कपड़े की दुकान है।
हाँ,
कपड़े की दुकान ऑलरेडी आप चला रहे थे, फिर आपने सोचा कि bakri palan में भी उतरे।
हम चला रहे थे। हाँ, इसलिए कि हमारे घर दो लड़का है, पढ़ता है, और एक वाइफ है, तो कपड़ा सिलाती है, तो कहे कि हम हमको कुछ काम दे दीजिए, तो सोचे कि चलिए कुछ काम भाई लगा दें, ये को हम लड़का भी थोड़ा मोड़ा घूम जाएगा इधर, हम लोग भी देखभाल कर देंगे।
हम्म हम्म।
दूसरा काम है, दूसरे के द्वार पर काहे लिए हम जाएंगे। हम सब समझ रहे हैं कि दूसरे को घर के टाइम द्वार पर बैठने से टाइम विलम्ब होगा, अपने काम में समय बिताना चाहिए, इसलिए हम अपना बकरी खोल दिए।
जी जी, खोल तो दिया सर, लेकिन गलती हो गई है, जानकारी लेकर के आपको करनी चाहिए थी।
गलती तो हाँ है। हाँ, सुधीर सर तो हमेशा ब्लैक बंगाल पर भाई फोकस करते हैं, हम तो उनका दोष नहीं देंगे, ये सब हमारा दोष है।
नहीं सर, कोई आप बंगाल ले ले, ब्लैक बंगाल ले ले, कोई भी आप नस्ल ले ले, लेकिन जानकारी के बिना आप बकरियां ना लें।
ना ले, तो बात सही है।
जी, कहीं ना कहीं से आप उसकी कोई अनुभवी व्यक्ति हो, कहीं कोई संस्थान हो, कहीं से भी आप ट्रेनिंग ले लें, जान लें। नहीं तो यही होता है कि एक आध लाख की पूंजी ले करके उसके बाद दिमाग काम नहीं करता है कि अब करूँ तो क्या करूँ। आपकी बकरियां अच्छी खासी दुबली पतली भी दिख रही हैं, और अभी क्या क्या इनके साथ समस्याएं हैं 7 दिन में बताएं।
बस इनका पास खांसी है और नाक से नेटा गिरा है, बस दो ही प्रॉब्लम है।
हैं, नाक से नेटा गिर रहा है और खांसी गिर रहा है। जी
अब बस सानी उनी नहीं खा रही है, सब हम लोग दे रहे हैं, लाए हैं चोकर वोकर सब भूसी उसी गेहूँ के, और फिर से मक्के का दरा उरा लाए हैं, वो भी नहीं खा रही है।
जी, ये सौभाग्य है आपका कि आपकी बातों को सुधीर सर ने <laughs> गौर कर लिया और वो यहाँ तक पहुँचे sasaram में। और सर का मैं स्वागत करना चाहूँगा कि सर थोड़ा सा स्क्रीन पे आएँ, और सर थोड़े से अपसेट भी दिखते हैं इन सब चीज़ों को लेकर के, क्योंकि वो एक शिक्षक हैं, वो जो बताते हैं और उस अनुसार से किसी बिजनेस को अगर आप स्टार्ट नहीं कराते उनके कहे से, तो उनको थोड़ा सा तो दुख लगता है कि भाई इन चीज़ों को फॉलो नहीं किया जा रहा है। सर पहले तो आपका बहुत स्वागत है।
आपके फिर नमस्कार और सभी व्यूअर लोगों को नमस्कार।
जी
जैसा कि पवन जी आप भी सुने और हम भी इनसे बात किए, तो ये दो तरह का समस्या बताए।
जी
सर्दी खांसी तो बताए ही बताए, साथ में बताया कि जो भूसा ये दे रहे हैं वो नहीं खा रही है और चोकर या मक्का का दारा दे रहे हैं वो नहीं खा रही है।
जी।
तो ये सब समस्या काफ़ी आता है। दूसरा चीज़ यही बताना चाह रहे हैं थोड़ा सा इनके बारे में, ये जो बोलते हैं वीडियो देखते हैं करते हैं, बकरी जो भी खरीदें अपना अपना मार्केट सर्वे करके, मीट का मार्केट है, शौकीनी का मार्केट है।
जी।
अब ये अपना डिसीजन लिए जो भी समझ कर शौकीनी का मार्केट में इसको बेचेंगे या मीट का मार्केट में, वो अलग चीज़ है।
जी।
लेकिन हम अक्सर लोगों को बोलते हैं कि बाहरी बकरी खरीदते समय काफ़ी सावधानी बरतिए, क्योंकि आते ही अधिकांश चांस रहता है बीमार होने का। ये थोड़ा सा लक्की पर्सन है कि इनके बगल में पहाड़ है, ये सुबह शाम बकरी को चरा रहे हैं, यानी कि घुमा रहे हैं।
जी। काफी अच्छा इलाका है। स्टॉल फीड पे रखते तो बहुत प्रॉब्लम और आती।
तो देखिए, तो ये लक्की पर्सन है, सभी लोग तो लक्की नहीं है, सभी लोग बकरी घुमा नहीं पाएंगे क्योंकि उनके यहाँ चरगाह की कमी है या जगह की कमी है। तो उनके यहाँ जब ये समस्या आ जाएगा, भूसा नहीं खा रही है, अनाज दर्रा नहीं खा रही है, तब वो लोग क्या करेंगे।
ऐसे हम घास भी रोपे हैं अपने खेत में, हमारा खेत है, खेत में घास रोपे हैं अभी, अभी छोटा छोटा है, लेकिन हम लोग कमा
ठीक है, आप ठीक है रुपए हैं। और दूसरा समस्या है सर्दी खांसी का, ये अभी शुरुआती स्टेज है, तो हालांकि अब तो कंट्रोल हो जाएगा, चूंकि आ गए हैं तो कंट्रोल तो होना ही होना है।
जी।
लेकिन जो अनुभवहीन रहते हैं या जिनको किसी तरह का नॉलेज नहीं है, यही सर्दी खांसी धीरे धीरे विकराल रूप धारण कर लेता है और फिर अंत में धीरे धीरे तबीयत खराब और पतली होने लगती है, दस्त होने लगेगा, बुखार होने लगता है और उसके मृत्यु दर काफ़ी बढ़ जाता है।
जी। जी।
तो चूंकि सबका मार्केट बिहार में भी देख रहे हैं, काफ़ी लोग शौकीनी का मार्केट के लिए पकड़ रहे हैं, तो हमारा तो जागरूकता अभियान चलता है, तो कुछ संक्षेप में हम लोगों को बता देना चाहते हैं इनके माध्यम से कि ये सब जब भी बकरी खरीदें तो कम से कम व्यापारी से ना खरीदें। अब व्यापारी हो गए दो टाइप के, एक चलता वाला व्यापारी यानी कि आज आ रहे हैं कल जा रहे हैं, आ रहे हैं जा रहे हैं, और एक फार्म खोलकर चला रहे हैं। तो फार्म खोलकर जो व्यापार कर रहे हैं ना, वो कम से कम ठीक है। तो आइए क्यों ऐसा बोल रहे हैं इस पर थोड़ा सा विचार करते हैं।
जी।
बकरियों का स्वभाव होता है हमेशा झुंड में, ग्रुप में रहने के लिए। जैसे ही बकरी को आप ग्रुप से बाहर कीजिएगा वो तनाव में आ जाती है। और बकरियों में जो बीमारी है, खास करके नया बकरी के लिए, उस बीमारी का मेन कारण है तनाव। और इस सभी अधिकांश व्यूअर लोग जानते होंगे, शायद आप भी जानते होंगे, तनाव का सबसे बड़ा रिजल्ट आपको मिलेगा, रोग प्रतिरोधक क्षमता कम हो जाएगा तनाव की वजह से।
जी।
जब रोग से लड़ने की क्षमता कम हो जाएगा तो इंसान हो चाहे बकरी हो, ऑटोमेटिक उसका तबीयत खराब होना ही होना है, एकदम होना ही होना है। तो आइए तनाव का मेन मेन कारण क्या होता है उस पर संक्षेप में हम बता देंगे, तो हो सकता है कि आपके व्यूअर लोगों को कुछ बेनिफिट मिले।
जी। जी।
तो सबसे बड़ा कारण अभी जो हम चर्चा किए, ग्रुप में रहना। बकरियां ग्रुप में रहने के लिए चाहती है या पसंद करती है। व्यूअर लोग यदि कभी आप इसका खुद परीक्षा लीजिए, यदि आप 4 बकरी रखे हुए हैं, 5 बकरी रखे हुए हैं, एक बकरी को थोड़ा सा झुंड से अलग कर दीजिए, वो खूब चिल्लाएगी और खाना चिल्लाती है ना,
चिल्लाएगी। हाँ चिल्लाती है, हाँ चिल्लाती है
खिलाती है।
और खाना नहीं खाएगी।
पूरा।
अब व्यापारी लोग तो लाते हैं मंडी से माल, अब मंडी में आते हैं किसान, और किसान कोई एक बकरी लेकर आया हुआ है, कोई 2 बकरी लेकर आया हुआ है। भले ही यहाँ पर ये लगता है कि हम एक के बारे में 10 को खरीद लिए, लेकिन नहीं, आप 10 को नहीं खरीद रहे हैं, वो सब अलग अलग घर से आई हुई है, यानी कि अपना ग्रुप छोड़ के आई हुई है।
हाँ अलग अलग है, हाँ अपने ग्रुप छोड़ कर।
तो जाहिर सी बात है, जब ग्रुप छोड़कर आई हुई है तो तनाव में है। तनाव का मेन कारण ये हो गया। दूसरा कारण ये भी होता है कि जहां से राजस्थान से बकरियां आ रही हैं वहां पर ये बकरियां अधिकांश चराई पर रहती है, और चरने वाली बकरी को अचानक स्टॉल फीड पर पालन कर दिया जाए तो वहां पर भी तनाव में आ जाती है।
हालांकि यहाँ तो चराई पर भी फिर भी तनाव में।
यार सर जान रहे हैं, लकड़ी फकड़ी सब खा रही है, लकड़ी फकड़ी सब खा रही है
हाँ तो ठीक है, तो ठीक है, तो इस मामले में थोड़ा सा ये लक्की पर्सन है कि उनके यहाँ चरागाह है।
जी, चराएगा चराएगा।
तो दो कारण ये हो गया तनाव का। तीसरा कारण होता है अचानक मौसम में परिवर्तन, लंबी दूरी की यात्रा कराते हैं, उससे कारण भी तनाव होता है। तो ये सब तनाव से बचना चाहिए। और इसी लिए हम बोले कि जब भी इस सब टाइप का बकरी आपको खरीदना ही है शौकीनी का मार्केट वाला, तो जो फार्म हाउस वाले हैं, भले ही वो ट्रेडिंग करते हैं, उनके यहाँ से खरीदिए।
जी।
ये सर।
क्यों?
हाँ
थोड़ा सा सुन लीजिए आप भी, आप खरीद लिए भले ही, कि जब बकरी बाहर से आई, आप किसी के फार्म पर 8-10 दिन रह गई, तो कुछ तो आपस में घुल मिल जाएगी, कुछ तो यहाँ के मौसम में वातावरण में सेट कर जाएगी, करेगी नहीं करेगी।
हम्म। जी। हम्म।
तो चाहिए यही कि जो ट्रेडिंग का काम कर रहे हैं यहाँ पर एक स्टॉकिस्ट बनाकर 8 दिन 10 दिन रखते हैं, उनके यहाँ से बकरी खरीदें तो समस्या आने का चांस कम रहेगा। लेकिन उस टाइप का ट्रेडर जिनके यहाँ रोटेशन स्लो रहे, बहुत हाई नहीं, क्योंकि हाई है तब तो फिर आया फिर आप ही के घर आ जाएगा। तो इस तरह से करेंगे तो ये सब समस्या कम आने का चांस रहेगा। आता है काफ़ी समस्या आता है, लेकिन ये लक्की है कि इनके यहाँ चरागाह है, लेकिन फिर भी समस्या आना गया, भूसा नहीं खा रही है,
नहीं भूसा नहीं खा रही है।
जी। बहुत बहुत शुक्रिया सर कि आपने विजिट किया और इस तरह से 1 लाख रुपया इन्होंने लगा दिया है। अब सवाल है कि लगा दिया है, शेड भी बना लिया है, इसकी भी कीमत अगर जोड़ी जाए तो वो भी लाख पार ही होगी।
लाख, हाँ, बेसी, अरे लाख डेढ़, 1,75,000 लगाए हैं अपने घर से, अपने मैंने सरकार नहीं दिया था तब 1,75,000 लगाए हैं।
इतना बड़ा निवेश इन्होंने कर दिया, बताइए। 1,75,000। तो इतना इतना पूंजी लगा के 2.5-2.5 3-3 लाख लगा के आदमी कैसे चैन से सो सकता है? ऐसे कैसे प्रति केजी बकरी आपने खरीदी?
450 रुपये ले लाए हैं, 450 रुपये किलो बोल रहा था, लेकिन हमको दिया 400 रुपये, मैंने भले का ऑर्डर था।
जी। और ये सिरोही नस्ल की आप और कौन कौन सी नस्ल इसमें ली है आपने?
हाँ हम तो सिरोही, सब सिरोही जान कर लिए हैं सब।
क्रॉस ब्रीड में है सारी?
सब क्रॉसिंग है।
जी।
देखिए इसी जागरूकता अभियान को ना देखिए, जैसे ये बिजनेसमैन है, तो हमारा जागरूकता अभियान ऐसा रहता है कि ठीक है आप जो भी बकरी खरीदिए उसमें हम क्या सावधानी बरतें हम अपने जागरूकता में लोगों को ये भी बताते हैं।
जी।
तो बहुत सारे वीडियो तो आपके यूट्यूब चैनल पर भी चला रहे हैं, लेकिन कुछ हमारे पेड कोर्सेज भी हैं जो ऑनलाइन ट्रेनिंग के माध्यम से जो ट्रेनिंग नहीं ले सकते हैं उनके लिए भी हम वो कोर्सेज उपलब्ध कराने जा रहे हैं बहुत जल्द, समझे।
बिल्कुल बिल्कुल जी जी, सही बात। और ऑनलाइन ट्रेनिंग भी शुरुआत हो रही है, सारी प्रक्रियाएं सुधीर सर की लगभग पूरी हो रही हैं और मिड अप्रैल से शायद वो शुरू हो जाएंगी।
हाँ, ताकि इस टाइप के लोगों के लिए काफ़ी बेनिफिट होगा, जैसे उस पहले से सीखे रहते, जानते रहते तो समस्या आता ही नहीं।
जी, जानते रहे। मैं तो ये सोच रहा हूँ सर, आज आप आ गए, ऐसे बहुत सारे किसान हैं जहां आप नहीं पहुंच पाएंगे, तो उनका क्या होगा?
बहुत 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 सारी बकरियां मर भी रही हैं, मर भी रही हैं।
मर भी रही हैं,
अरे सर हम कल एक और इनके पास नंबर लगा रहे थे, दूसरा नंबर पर नहीं, वो व्यस्त बता रहा था, तो नंबर लगाते लगाते ढेर नंबर पास लगाए, तो बोल रहा था कि अरे हाली डॉक्टर के दिखलाओ, नहीं तो आपकी बकरियां 10-15 दिन में सब मर जाएगी।
यही होता ही है।
माना हमारे अलावा किसी और के पास आप फोन लगाए
<laughs>
फोन लगाए मैंने डॉक्टर के पास है।
तो वो लोग बोला कि बकरी मर, हाँ
अब जैसे आपके यूट्यूब देखे और इस आपके जैसे बहुत मैंने बिक्की पारी को मैंने यूट्यूब देख रहे थे, तो बोल रहा था कि वो डॉक्टर कह रहे भैया हाली बकरी का इलाज कराओ नहीं तो बकरियां मर जाएगी। हम रात भर बहुत बेचैन थे, फिर तब आपके पास लगाए तो कोई बोले कि हम कल आ रहे हैं sasaram में, हमारा दिल खुश हो गया इनके नाम सुनकर। अरे हम क्या बोले,
देखिए यही होता है कॉन्फिडेंस। दूसरे के पास फोन लगाए, कुछ के पास लगाए होंगे तो घबरा के जल्दी से डॉक्टर बोला मर जाएंगे। हम एक भी भरोसा बोले, हम क्या बोले कि मैं पहले आऊंगा,
हाँ जी
ये बोले ना कि नहीं नहीं
बकरियों को देखूंगा,
जी
हम कल आ रहे हैं, तो हम कहा आपके सुधीर सर क्या बोल रहे थे? हाँ हाँ सुधीर सर बोल रहे हैं।
सेट क्यों नहीं होगी, बिल्कुल बिल्कुल
जी जी।
तो बहुत बहुत धन्यवाद, हम निश्चिंत हो गए।
सेट होगी।
नहीं, सबसे बड़ी भूल आपकी वही हुई है सर कि आप जानकारी नहीं लिए और यूट्यूब की वीडियो देखते हैं। सुधीर सर की इतनी वीडियोस आप बता रहे कि इनके बड़े फैन हैं आप, तो कैसे चूक हो गई?
अब बहुत देखे हैं, बहुत देखे हैं, खाली सुधीर सर के ना।
क्योंकि सुधीर सर अपने क्लासेज में इनके छात्रों से मैं मिलता रहता हूं, ये देसी ब्लैक बंगाल बकरी से
पवन जी, पवन जी,
हाँ देसी, हाँ देसी, हाँ
शुरुआत करने के लिए कहते हैं।
पवन जी, एक हंसी हमें छूट रहा है, थोड़ा सा दर्शकों से साझा करना चाह रहा हूँ, हंसी इस पर आ रहा है।
जी
यूट्यूब पर जो भी अपना नंबर चला रहे हैं, जरूर अपने को तेज बनते तब चलाए होंगे। ये जब फोन किए होंगे तो पहले इनसे उन लोग को चाहिए था कि वीडियो भेजो, क्या कंडीशन है, कंडीशन बताओ, उसको देखते समझते यथोचित सलाह देते, लेकिन बिना पूछे बिना जाने तुरंत डॉक्टर बुलाओ, इसका मतलब कि खाली आप नंबर चलाते हैं, कॉन्फिडेंस नहीं है।
जी।
और एक बार भी हम ऐसा कुछ बोले, जैसे सीधे हम बोले कि हम आ रहे हैं, जो होगा देखा जाएगा,
नहीं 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 हम आ रहे हैं,
और आपने बोला भी कि नहीं बहुत बहुत बड़ी नहीं है, लेकिन आगे चल करके अगर आज नहीं हम लोग आते और देखते तो शायद ये समस्या गंभीर हो सकती थी।
देखा जाएगा, सही बात है। देखिए हम अपने दिल के बात बता रहे हैं सर, हम सोचे कि खाली यूट्यूब पर खाली लोग खाली डॉक्टर के नाम पर खाली चला रहे हैं यूट्यूब, गलती है कि सही है, लेकिन झूठ है कि सही है।
हो सकता था।
सुधीर सर के पास नंबर लगाए तो नहीं कोई उठा रहा था, वो व्यस्त बता रहा था, कहने कि हम भी सुधीर सर के अपने दिल में दिल के बात सोच रहे कि वो भी गलत हैं, लेकिन इनका दूसरा नंबर लगा ना, बोल रहे हैं कि कल है आइए, तो दिल हमारा खुश हो गया सर। देख लीजिए हम हकीकत बात बोल रहे हैं हम।
नहीं तो ये व्यस्त ही रहते हैं और इसीलिए अल्टरनेट आप सोनू नाथ जी को फोन कर लिया करें और इन पर मैसेज ड्रॉप कर दिया करें, क्योंकि सर
हाँ
इसीलिए पवन जी,
को फुर्सत नहीं मिलती है जागरूकता अभियान
हाँ हाँ
इसीलिए किसानों को बोलते हैं कि हमेशा फार्मिंग स्टार्ट कीजिए तो किसी अनुभवी आदमी के साथ में रहिए, नहीं तो वही होगा कि नया नया में आइएगा तो तुरंत फोन कीजिए तो घबरा के बोलेगा डॉक्टर को बुलाओ।
से।
और हम क्या किए, एक शब्द में हम लोग आकर पहले चेक करेंगे, देखेंगे।
नहीं हम चीज चेक करेंगे क्या हाल है क्या
जी,
हाँ, ये होता है अनुभव।
नहीं हाल है।
तो आप किसान भी हैं, कितनी खेत वगैरह है आपके पास?
जी हमारा हम खेत है सब है, हमारा चाचा उचा के हमारा भी खेत है।
जी, क्या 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 खेती होती है आपके यहाँ?
हमारा सब मैं बैगन रोपते हैं, मरचा रोपते हैं, लहसुन प्याज आलू सालू सब रोपते हैं हम लोग।
चलिए, बहुत बढ़िया। कब मतलब जी
प्याज मैंने हम लोग का ऐसा सब्जी है ना कि मैं दूसरे को भी खिलाने का पड़ता है। हम लोग के पास कोई मवेशी नहीं है, इसलिए सोचे कि हम लोग का घास तो दूसरा ले जाता है, हम अपने रख देंगे तो हमारा घास खाएगी पाएगी रहेगी।
जी, चलिए सर, बहुत बहुत आपको शुभकामनाएं कि आप कपड़े का बिजनेस भी करते हैं, खेती भी है, साथ में आपने यहाँ पर अब सरकारी योजना से एक आपकी शेड भी बन चुकी है और साथ में आपने बकरियां लाई हैं।
खेती भी करते हैं हम, 2-2 बीघा बैगन भी रोपते हैं सर, 2 बीघा
जी, तो इतनी सारी चीज़ें जो आप कर रहे हैं, इसके लिए काफ़ी प्रबंधन की ज़रूरत पड़ेगी और अगर अच्छे से करेंगे तो निसंदेह आप सफलतापूर्वक आगे जा पाएंगे। नहीं तो इसी तरह से क्या होगा कि आप बकरियां लाएं और फिर उसमें देखें कि आप समस्याएं अचानक आने लगी और आप घबरा से गए। और अभी तो एक हफ्ता हुआ है तो संभल भी जाएगी स्थिति। सुधीर सर, मैं चाहूँगा कि अब थोड़ा सा हम लोग को आगे भी निकलना है, समय की कमी है, तो सुधीर सर ने बकरियों की स्थिति देखी है और कुछ सलाह आपको देंगे जिसका पालन आप कीजिए।
हम करेंगे करेंगे, बहुत करेंगे। हम इतना 1 लाख रुपया लगाए हैं, कर भी नहीं करेंगे सर। हमको दिल धक धक कर रहा है कि बताइए हम ये सब सोचे समझे बकरियाँ ला दें, कुछ अनुभव ना तो हम किताब से मैंने कुछ लिखे हैं, उसके अनुसार हम अपना कार्यक्रम घरेलू दवा कर रहे हैं बस।
चलिए दोस्तों, <laughs> ये एक नया स्टार्टअप था जो कि मात्र एक हफ्ता पुराना था और हम यहाँ पे पहुंच के कवर करने की सच्चाई दिखाने की कोशिश की कि एक्चुअली होता क्या है। यही होता है, लोग खरीद लेते हैं, बहुत हैवी पूंजी लगा देते हैं, फिर उसके बाद पछताते हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर किसी नए किसान के यहाँ नए जगह पर। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।